Greetings, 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 my V family all over the world. मैं आपका चीफ यहाँ पर हूँ बैंकॉक की ब्यूटीफुल सिटी में, और यहाँ पर मैं मिल रहा हूँ बहुत से अनबिलीवेबल वॉरियर से जो कि द वी से हैं, सभी कॉरपोरेट वॉरियर्स, और हम सब मिलकर अपने फाइनल टचेस दे रहे हैं 2025 के लिए। तो आने वाला ये साल 2025 का बहुत ही अनबिलीवेबल होने वाला है गाइज। ओके ऑल राइट, तो चलिए सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ। ये हफ्ता 50 है, इसका मतलब ये है कि ये आखिरी हफ्ता है अर्ली बर्ड का। याद है ना बोनेंजा के बारे में, अनस्टॉपेबल बोनेंजा जो कि 2 हफ्ते का था और वह इस हफ्ते ख़त्म हो रहा है। तो अगर आप अभी मेरा वेडनेसडे मैसेज देख रहे हैं, जिसका मतलब थर्सडे और फ्राइडे आपको जो भी करना पड़े आप करें, साइन अप करें, डायरेक्ट रेफरल्स डीआर करें, और आप ये सुनिश्चित करें कि आप उस बोनस के लिए क्वालिफाई करें जो क्यूनेट आपको देने वाला है गाइज। ओके, और इंस्टा लाइव, ऑल राइट, thanks है सुरेश को, ओके, जिसने मुझे इंस्टा लाइव स्टार्ट करने से एकदम 5 मिनट पहले उठा दिया। तो अगर आपने मेरा इंस्टा लाइव देखा होगा तो आपको लगा होगा कि मैं आधा नींद में था, ऑल राइट, पर मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा मैसेज समझ में आ गया होगा। और साथ में आप लोगों को अपडेट भी करना था कि जैसे मैंने आपसे वादा किया था कि मेरा वेडनेसडे मैसेज जो कि अपलोड हो रहा है मेरे यूट्यूब चैनल पर पद्मन सेनाथिराजा, जो कि मेरा यूट्यूब चैनल है, तो हर दिन इसे अपलोड किया जा रहा है मेरे वेडनेसडे मैसेज को। तो हर दिन ऑल राइट हम अपलोड कर रहे हैं मेरे सभी पुराने वेडनेसडे मैसेज एपिसोड 1 से लेकर पीछे के सभी 500-600 मैसेजेस, अ, उसमें अपलोड होंगे। तो अगर आप मेरा वह एवोल्यूशन देखना चाहते हैं और मेरे कुछ इंटरेस्टिंग मैसेजेस देखना चाहते हैं जो मैंने पहले शेयर किए, क्योंकि पहले मैं बिल्कुल एक डिफरेंट पर्सन था, तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएं और देखें और चैनल सब्सक्राइब करें और फॉलो करें पूरे वेडनेसडे मैसेजेस को, सारे मैसेज देखें। और गाइज अब हम साल के अंत के पास आ गए हैं और पिछले कुछ दिन मैं कुछ अमेजिंग लोगों से, अमेजिंग लीडर से मिल रहा था और हम बात कर रहे थे, और मैंने ये महसूस किया कि एक ऐसी चीज़ जो मैंने बहुत लंबा समय पहले शेयर की थी और अब मैं उसे रिपीट करना चाहता हूँ। तो अगर आप सुनना चाहते हैं तो भले आप वी किड्स हैं, वी टीनेज वाले हैं, अंकल जी आपको प्यार करते हैं, या फिर आप पहली बार वेडनेसडे मैसेज देख रहे हैं, तो मैं आपका गॉर्जियस चीफ, आपका अपलाइन पद्मन सेनाथिराजा हूँ, जो रिप्रेजेंट करता है ग्रेट फाउंडर्स का जो दुनिया के हैं, जापादास बिस्मार्क और वन एंड ओनली दातो श्री विजय ईश्वरन। तो आप मुझे हर वेडनेसडे और हर संडे को देखेंगे, ओके। देखिए नेटवर्कर्स अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि सही चीज़ पर फोकस करें, पर फिर भी वह लास्ट में आकर गलत चीज़ पर ही फोकस करते हैं। और मैं ये समझने की कोशिश कर रहा था कि क्यों नेटवर्कर्स गलत चीज़ पर फोकस करते हैं, ओके।
क्योंकि अल्टीमेटली स्विच ऑन रहने के लिए जो कि आपका अल्टीमेट गोल है, तो नेटवर्क मार्केटिंग में आपका अल्टीमेट गोल यही है कि हमेशा स्विच ऑन रहे लंबा समय के लिए, ताकि आप अचीव कर सकें उस अपार सफलता को, अनबिलीवेबल सफलता को, मैक्स आउट या जो भी आपका टारगेट हो। तो इसका क्या मतलब होता है? इतने सालों में मैं बहुत सारे नेटवर्कर्स से मिला जो मुझे आके कहते हैं कि चीफ मुझे रिजल्ट्स नहीं मिल रहे, मैं इतना लंबा समय से बिजनेस कर रहा हूँ, मैं दो साल से, तीन साल से या पाँच साल से बिजनेस कर रहा हूँ, जो भी, ऑल राइट। तो मुझे लगता है यहाँ पर एक बहुत बड़ी गलतफहमी है और मैं आपको रिमाइंड करना चाहता हूँ कि ये जो ड्यूरेशन है जिसमें आप बिजनेस कर रहे हैं, ये इस चीज़ से डिफाइन नहीं करते कि आप कितना समय से इस बिजनेस में हैं। ये डिफाइन होती है उस उन दिनों के संग्रह से जब आप अपने आप से ईमानदारी से कह सके कि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, हाँ मैं हंड्रेड परसेंट कमिटेड रहा, ऑल राइट, अपने क्यूनेट बिजनेस के प्रति और अपनी प्रेजेंटेशन के प्रति और साथ में फॉलो थ्रू करने के प्रति, और आप पूरा पूरा एक सौ एक प्रतिशत पूरे कमिटेड रहे। और आज मैंने ये महसूस किया कि बहुत सारे लोग ऑल राइट ये मान लेते हैं कि हाँ बस एक्टिव होने से और हाँ बस क्यूनेट में होने से वह ये मान लेते हैं कि वह क्यूनेट कर रहे हैं या क्यूनेट में हैं। तो ये इस तरह से काम नहीं करता। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि मैं जब लोगों से कहता हूँ कि आप मैक्स आउट हो सकते हैं तीन साल में या मैक्स आउट हो सकते हैं पाँच साल में, तो इसका मतलब है, और मैं आपको पूरी क्लैरिटी दे रहा हूँ आपका अपलाइन होने के नाते, इसका मतलब है कि आपके वह तीन साल और पाँच साल आपके पूरे वह दिन होने चाहिए जब आप पूरे हंड्रेड परसेंट कमिटेड रहे, आप पूरी तरह फोकस रहे क्यूनेट के प्रति, पूरी तरह से कमिटेड रहे क्यूनेट के प्रति, और उतना ही समय आप पूरी तरह से आपने वैसा किया जो करने की जरूरत थी। तो इसमें वो दिन काउंट नहीं होते जब आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रहे, स्विच ऑन रहे, सिर्फ स्विच ऑफ हो गए, ऑल राइट, कि ओके हाँ मैं इसे कर रहा हूँ, ओके मैं इसे नहीं कर रहा हूँ। तो आप समझ रहे हैं मैं उन दिनों की बात कर रहा हूँ जब आप पूरे हंड्रेड परसेंट आपने अपना दिया। और मुझे नहीं लगता कि आप हर दिन अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं हर दिन, ऑल राइट। तो सिर्फ उन दिनों को इकट्ठा करिए जब आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, और अगर वह सब मिलाकर तीन साल हो जाते हैं तो आप मैक्स आउट हो रहे होंगे। तो अगर आप मैक्स आउट नहीं हो रहे हैं तो उन दिनों को मत गिनिए जब आपने अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दिया। और मैंने ये महसूस किया कि क्यों लोग अपना हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं देते हैं, ऑल राइट। देखिए वैसा जानबूझकर नहीं करते हैं, और मुझे पक्का है कि आप सबने अपना ड्रीम तो फाइंड कर लिया होगा जिसके लिए आप कुछ भी करने को तैयार होंगे, और ये भी पक्का है कि आप सब लोग कहीं ना कहीं मैक्स आउट जरूर होना चाहते हैं, ओके। और ये बात बहुत ऑब्वियस भी है क्योंकि आप लोगों ने साइन अप किया है हाथ पकड़कर कुंबया गाने के लिए नहीं, आपने साइन अप किया मैक्स आउट होने के लिए, आप समझ रहे हैं। पर किसी कारण की वजह से आप अपने टारगेट्स को अचीव नहीं कर पा रहे हैं जो आप करना चाहते हैं। तो चलिए मैं इसका कारण बताता हूँ और अपनी समझ के हिसाब से जो मेरे पास है मैं आपको समझाता हूँ, जो कुछ भी मैंने सीखा है जापा और दातुश्री विजय से। तो जिस दिन आप पैदा होते हैं और जिस दिन आप हमें छोड़कर जाते हैं, तो ये जो जर्नी है आपकी, इसे ही जिंदगी कहा जाता है, सच है ना? तो इसे जिंदगी कहा जाता है। आप जैसे भी इसे देखना चाहें, जो भी कहना चाहें, यही आपकी जर्नी है, यही आपकी लाइफ है, ओके। तो बिल्कुल सीधी सी बात है, और इस जर्नी में जिसको कि लाइफ कहते हैं, इसमें आपके साथ दो ही चीज़ें होती हैं। एक वह चीज़ें जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं और एक वह चीज़ें जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो लाइफ इसी तरह से होती है और हमेशा ही ऐसी ही होगी। तो ये दो चीज़ें आपके साथ होती हैं, ये दो एलिमेंट्स आपकी लाइफ के होते हैं, एक जिनको आप कंट्रोल कर सकते हैं और एक आप जिनको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। पर ज़्यादातर लोगों के साथ यही प्रॉब्लम होती है कि वो फोकस करते हैं और अपनी एनर्जी लगाते हैं उन चीज़ों पर, अपना टाइम लगाते हैं जिन्हें वह कंट्रोल नहीं कर सकते। भले वह मौसम की बात हो, भले वह पॉलिटिक्स की बात हो, कौन प्रेसिडेंट बनेगा कौन प्रेसिडेंट नहीं बनेगा, ऑल राइट, या फिर आज बिटकॉइन का प्राइस क्या है, ऑल राइट ओके, और प्रोस्पेक्ट आज क्या कहने वाला है, क्या वह हाँ कहेगा या ना कहेगा, ऑल राइट, और क्या मेरे लीडर्स लॉयल होंगे या नहीं होंगे, या फिर क्या हर कोई अपने एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से परफॉर्म करेगा, या इसी तरह की बेकार की बातें, ये सब तरह की चीज़ें। तो आप इन्हें इन्फ्लुएंस कर सकते हैं पर आप इन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते, ऑल राइट। और वेदर और पॉलिटिक्स को तो आप इन्फ्लुएंस भी नहीं कर सकते, पर लोग अपना 90% टाइम इन्हीं सब चीज़ों पर लगाते हैं। वह उन चीज़ों पर फोकस करते हैं जिन्हें वह कंट्रोल नहीं कर सकते। क्या आप समझ रहे हैं? तो वह अपना 90% टाइम उन सब चीज़ों पर स्पेंड करते हैं जिन्हें वे कंट्रोल नहीं कर सकते, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ी मूर्खता, बेवकूफ़ी वाली बात है। अब एक तरफ दूसरा पार्ट है जिस पर आप कंट्रोल कर सकते हैं, पर यहाँ पर लोग अपना टाइम और अपना एफर्ट डालते ही नहीं। आप अपने एटीट्यूड को कंट्रोल कर सकते हैं, आप अपनी एनर्जी को कंट्रोल कर सकते हैं, आप अपनी उस पॉजिटिविटी को मेंटेन करके कंट्रोल कर सकते हैं। आप कंट्रोल कर सकते हैं कि आप कितनी प्रेजेंटेशन करेंगे, आप अपने रिएक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं कि रिजेक्शन के टाइम क्या रिएक्शन देंगे। आप चैलेंजेस के रिएक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं, आप कंट्रोल कर सकते हैं कि आप वॉरियर बने रहेंगे या एक विम्प बनेंगे। आप कंट्रोल कर सकते हैं कि आप किस तरह के अपलाइन रहेंगे। आप कंट्रोल कर सकते हैं कि क्या आपका कप खाली है या नहीं। आप कंट्रोल कर सकते हैं कि क्या आप एरोगेंट लीडर हैं या नहीं, या फिर कहें सर्वेंट लीडर। आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने मूड को। सुबह से लेकर शाम तक आप अपने मूड को कंट्रोल कर सकते हैं कि क्या आप स्माइल करेंगे पूरा दिन या फिर सारा दिन चिड़चिड़े बने रहेंगे। तो आप इन सब चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं और आपको ये पता है। पर इन सब चीज़ों पर फोकस करने की बजाय कि जिनको आप कंट्रोल कर सकते हैं और, और बेहतर बन सकते हैं, पर आप दूसरी तरफ जाते हैं और अपना टाइम वेस्ट करते हैं उन चीज़ों पर जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते, और उससे भी बुरा कुछ, आप फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं उन चीज़ों की वजह से जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे कि लोग बारिश की वजह से गुस्सा हो जाते हैं, उनको घर से बाहर जाना है और बारिश हो रही है और वे गुस्सा हो जाते हैं। और मुझे ये समझ में नहीं आता कि कितनी बेवकूफ़ी वाली बात है। ऑल राइट, आप 10 रिजेक्शंस के बाद डिप्रेस हो जाते हैं, आप नेगेटिव हो जाते हैं न्यूज़पेपर में कुछ पढ़कर, एक ऐसा आर्टिकल जिसमें कुछ नेगेटिव लिखा होता है इस इंडस्ट्री के बारे में, डायरेक्ट सेलिंग के बारे में। ऑल राइट, आप अपसेट हो जाते हैं जब आपके रिश्तेदार आप पर हंसते हैं। आप अपसेट हो जाते हैं जब आपके बेस्ट फ्रेंड ने साइन अप नहीं किया। देखिए, ये वह सब चीजें हैं जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते, तो आप क्यों इन बातों पर अटेंशन देते हैं, क्यों अपना समय बर्बाद करते हैं?
तो मैं इसी बेवकूफ़ी की बात कर रहा हूँ। तो इसकी बजाय मेरी सलाह आप लोगों के लिए यही है और यही सेम एडवाइस मुझे दातुश्री विजय ने दी मेरी पूरी जर्नी पर एक एंटरप्रेन्योर होने के नाते, एक नेटवर्कर के होने के नाते क्यूनेट में, और कहा कि अपना टाइम फोकस करें उन चीज़ों पर जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं। अपने वर्क एथिक पर फोकस करें कि क्या आप रूल थ्री कर रहे हैं, कि क्या आप प्रेजेंटेशन कर रहे हैं, क्या आप फोकस्ड हैं अपने नेम लिस्ट पर, क्या आपकी नेम लिस्ट बढ़ रही है, क्या आप अपने कॉन्टैक्ट्स को बढ़ा रहे हैं जब आप बाहर जाते हैं लोगों से बात करते हैं, तो क्या आप अपनी नेम लिस्ट को बढ़ा रहे हैं ताकि आप रूल थ्री को कंटिन्यू कर सकें। ऑल राइट, क्या आप अपने लीडर्स के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं और उन्हें इंस्पायर करने की, उन्हें मोटिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं? क्या आप अपने आसपास के लोगों को ये परसेप्शन दे रहे हैं कि आप अपने बिजनेस में कमिटेड हैं ताकि उनको ये पता चल सके कि उनका जो अपलाइन है वो डेडिकेटेड है, कमिटेड है। ऑल राइट, और क्या आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं उन सभी रिलेशनशिप्स में जो आपके हैं, डाउनलाइन से लेकर अपलाइन तक? और क्या आप अपने मेंटर और अपने अपलाइन के जोन में हैं जो आपको निरंतर गाइड कर रहा है? और क्या आप अपने एफर्ट्स में कंसिस्टेंट हैं बिजनेस के प्रति आपका डेडिकेशन? और क्या आप एक स्ट्रॉन्ग पावर ऑफ एसोसिएशन को मेंटेन करते हैं? क्या आप हर हफ्ते वेडनेसडे मैसेज को देख रहे हैं या फिर उसे फॉरवर्ड कर देते हैं? क्या आप हर हफ्ते मेरा इंस्टा लाइव देखते हैं? और क्या आप उस जोन में रहते हैं जिस जोन में आपको बने रहना चाहिए? तो क्या आप ये सब चीज़ें कर रहे हैं? तो ये वह सब चीज़ें हैं जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं। क्या आप अपने डिसिप्लिन को कंट्रोल कर रहे हैं? क्या जो भी सेक्रीफाइस करने हैं क्या आप उसे कंट्रोल कर रहे हैं? ऑल राइट, क्या आप अपने अंदर की उस एनर्जी को कंट्रोल करते हैं जिसे आप कैरी करते हैं हमेशा? क्या लाइफ के प्रति आपका पॉजिटिव रवैया है या नेगेटिव रवैया है? क्या आप शिकायत करने वाले बंदे हैं या हमेशा ग्रेटफुल रहते हैं उन चीज़ों के प्रति जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं? आप कंट्रोल करते हैं कि कैसे आपकी दिन की शुरुआत होगी, आप कंट्रोल करते हैं कि कैसे आप कॉन्फ्लिक्ट को हैंडल करेंगे। तो आप इन सब चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। तो मेरी सलाह आप लोगों के लिए कि अगर आप सच में चाहते हैं आपके ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड परसेंट वाले डेज, ताकि आप अपने मैक्स आउट के और नज़दीक आ सकें और आपको बेहतर रिजल्ट मिले, तो फोकस करें उन चीज़ों पर जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं अपनी लाइफ की इस जर्नी में। तो उन चीज़ों पर फोकस ना करें जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते। ये बेवकूफ़ी है। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? तो एक फ्रस्ट्रेटेड अपलाइन ना बने रहें, एक फ्रस्ट्रेटेड एंटरप्रेन्योर ना बने रहें और उन चीज़ों की वजह से बार-बार फ्रस्ट्रेट होना बंद करें जिन्हें आप कंट्रोल ही नहीं कर सकते। क्योंकि जब आप फ्रस्ट्रेटेड होते हैं और आप जाकर प्रेजेंटेशन करते हैं तो कोई भी साइन अप नहीं होने वाला। मैं कभी भी साइन अप नहीं हुआ था अगर मैंने एक फ्रस्ट्रेटेड दातुश्री विजय को या फ्रस्ट्रेटेड जापादास बिस्मार्क को देखा होता। क्या आप समझ रहे हैं? क्योंकि आप एक नेगेटिव जोन में, नेगेटिव एनर्जी के ऑरा में नहीं आना चाहते। आप फोकस करना चाहते हैं और सही जोन में बने रहना चाहते हैं जहाँ पॉजिटिव एनर्जी हो। तो फोकस करें उन चीज़ों पर जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो अपने आप को खुद चेक करें चेक करें कैसा है आपका एटीट्यूड, कैसा है आपका कमिटमेंट लेवल, कितने सीरियस हैं आप अपनी इस जर्नी के बारे में। अभी अपनी नेम लिस्ट को निकालें। क्या आपकी नेम लिस्ट में सौ से ज़्यादा नाम हैं? लास्ट टाइम कब आपने किसी को अपने नेम लिस्ट में ऐड किया था? अपने आप से ईमानदारी से पूछे कि लास्ट टाइम कब आपने प्रेजेंटेशन किया था? क्या आप हर हफ्ते की चार प्रेजेंटेशन करके रूल थ्री को कंप्लीट कर रहे हैं हर महीने? क्या आप अपना टीएटी भेज रहे हैं, अपना टारगेट्स अपने अपलाइन को लगातार भेज रहे हैं हर फ्राइडे मिडनाइट? क्योंकि उस पर आप कंट्रोल कर सकते हैं। हाँ, आप रिजल्ट्स को कंट्रोल नहीं कर सकते, पर आप हर हफ्ते अपने टीएटी भेजने के एक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। पर कुछ लोग तब भी नहीं करते, मुझे पता नहीं क्यों। ऑल राइट, तो मेरा वेडनेसडे मैसेज इस हफ्ते आप सब लोगों के लिए, देखिए कई पीढ़ियों तक लाइफ कभी भी डिफरेंट नहीं रही। इसमें वही चीज़ें होती हैं जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं और जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ऑल राइट, तो उन चीज़ों की वजह से फ्रस्ट्रेटेड ना हो जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते। अपने टाइम, अपने एनर्जी को वहाँ फोकस ना करें जिन्हें आप कंट्रोल नहीं कर सकते। अपने फोकस को शिफ्ट करें उन चीज़ों पर जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं। आपके एक्शंस, आपका काम, आपका कमिटमेंट, आपका एटीट्यूड, आपका लव, आपका हार्ट, आपकी सर्विस, आपका कप खाली होना, और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रेजेंटेशन, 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 इसे आप कंट्रोल करते हैं। तो क्या आप लोग मेरे साथ हैं? तो अगर आप उस पॉइंट तक पहुंच जाते हैं जहां आप फोकस करते हैं उन चीज़ों पर जिन्हें आप कंट्रोल कर सकते हैं, तो मैं आपसे वादा करता हूं कि आपके ऐसे ज़्यादा दिन होंगे जब आप गर्व से कहेंगे कि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया। और जब आपके ऐसे हंड्रेड परसेंट वाले दिन आप इकट्ठा करेंगे तो मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं आपके रिजल्ट्स ज़रूर आएंगे। आप मैक्स आउट किंग और क्वीन बनेंगे। तो मैंने इसी प्रकार से जीना, इसी को चूज़ किया था। तो श्री विजय ने मुझे ऐसा ट्रेन किया कि मैं फोकस करूं उन चीज़ों पर जिनमें कंट्रोल करता हूं और बाकी चीज़ों को इग्नोर करूं। तो अर्ली बर्ड बोनांजा इस फ्राइडे ख़त्म हो रहा है। तो आपके पास कंट्रोल है कि आप कितनी प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, आपके पास कंट्रोल है कि आप अपने डाउनलाइंस को पुश करें, आप कंट्रोल कर सकते हैं कि फोकस करें अपने गोल्स पर, और आप अपने काम के प्रति भी आपके पास पूरा कंट्रोल है। तो साल खत्म होने वाला है, बाकी पूरी दुनिया को डिस्ट्रैक्ट होने दें, पर आप फोकस्ड रहें। और मैं आपसे मिलता हूं संडे में अपने इंस्टाग्राम लाइव पर। तो मैं आपका चीफ बैंकॉक की ब्यूटीफुल सिटी से आप सब लोगों से कह रहा हूँ, आई लव यू।